हाँ तो नमस्कार प्यारे साथियों, DJ Sir Classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है, अभिनंदन है। जैसा कि आप जानते हो, पिछली क्लासों में हमने क्या क्या बातें कर ली थी प्यारे दोस्तों। हम भारतीय इतिहास के बारे में पढ़ रहे थे, भारतीय इतिहास के बारे में काफ़ी कुछ पढ़ लिया था। काफ़ी कुछ पढ़ने के पश्चात आप देख पा रहे हैं कि पर बौद्ध धर्म के बारे में चर्चाएं कर रहे थे, चर्चाएं कर रहे थे किस प्रकार से हमने बौद्ध धर्म के बारे में काफ़ी कुछ चर्चाएं कर ली थी और उसी कड़ी को आज आगे बढ़ाते हैं प्यारे दोस्तों। क्या क्या पढ़ा था उसको देखते हैं। चलेगा, बात करते हैं तो बौद्ध धर्म, बौद्ध धर्म में सबसे पहले हमने देखा था कि बौद्ध धर्म स्टार्ट किया था हमने। बौद्ध धर्म के संस्थापक किसको, gautam buddha को माना जाता है, माना जाता है भाई। बौद्ध धर्म के संस्थापक gautam buddha को माना जाता है और gautam buddha के द्वारा क्या क्या किया गया था, ये सारी चीजें हमने देखी। चलेगा, सबसे पहले इनका जन्म कब हुआ था? पाँच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व में। कब हुआ था? पाँच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व में। कहाँ पर? लुम्बिनी ग्राम में हुआ था। लुम्बिनी ग्राम या नेपाल के तराई क्षेत्र में का जन्म हो जाता है। इनके पिता शुद्धोदन थी, माया, इनकी माता मायावती थी। इनके लालन पालन कहा जाता है कि इनकी जन्म के बाद सातवें दिन कहा जाता है इनके माता का देहांत हो जाता है। देहांत जाने के पश्चात फिर तो इनकी जो दूसरी माता है गौतमी, प्रजापति गौतमी, तो इनकी पिता की दूसरी हुआ करती थी, लगने में लगा करती थी। इनकी मौसी के द्वारा इनके लालन पालन किया जाता है। किसके द्वारा? इनकी मौसी के द्वारा इनका लालन पालन किया जाता है gautam buddha का। अब gautam buddha का लालन पालन किया जाता है, कहा जाता है कि इनके बचपन में यानी जन्म से पहले ही जब गर्भवती थी उसी टाइम पे भविष्यवाणी होती कि या तो सबसे बड़ा सन्यासी बनेगा या फिर बहुत बड़ा क्या बनेगा प्यारे दोस्तों, क्या बनेगा, या राजा बनेगा। तरीके की भविष्यवाणी हो जाती है। तो कहा जाता है इससे डर के मारे सदमे में पश्चात कौन आपकी महामाया, इसकी माता जो का देहांत हो जाता है सातवें दिन, इनकी शादी हो जाती है। सोलह वर्ष की आयु में विवाह कर दिया जाता है यशोधरा से। वो हो जाते भाई यशोधरा से, जिसके एक पुत्र भी प्राप्त होता है राहुल। राहुल पुत्र प्राप्त होता है। राहुल पुत्र प्राप्त हो जाने के पश्चात पिता वन विहार में को लालन पालन किया था। इसके द्वारा इनकी माता गौतमी ने सोलह वर्ष की आयु में कहा जाता है इनके विवाह राहुल हो जाता है यशोधरा से, जिससे राहुल एक पुत्र प्राप्त होता है। क्या होता है? राहुल प्राप्त होता है। तो ये चार तो कहा जाता है एक दिन ये घर की घर से बाहर सैर करने निकलता है तो सबसे पहले इसको वृद्ध व्यक्ति मिलता है। कौन मिलता है? वृद्ध व्यक्ति मिलता है। वृद्ध चार दृश्य देखता है, देखता है भाई, चार दृश्य देखता है। चार दृश्यों में क्या क्या देखता है? सबसे पहले ये देखता है, क्या देखता है भाई? सबसे पहले वृद्ध व्यक्ति देखता है। क्या देखता है?
वृद्ध व्यक्ति, बीमार आदमी, पहले वृद्ध व्यक्ति देखता है, क्या देखता है? वृद्ध व्यक्ति, क्या देखता है? वृद्ध व्यक्ति देखता है, फिर बीमार आदमी, क्या देखता है? बीमार आदमी, ठीक है, बीमार देखता है, फिर शव अर्थात चार व्यक्ति शव को ले जाते हुए देखता है। उसके बाद क्या करनी है, बाद जो देखता है पैर है आपको मदमस्त सन्यासी को देखता है, जिसे कहा जाता है कि ये विचित्र चीज इसको लगती है और सन्यास धारण कर सोच लेता है। आपका सिद्धार्थ के बचपन का नाम क्या था? सिद्धार्थ। ये गृह त्याग कर लेते हैं। गृह त्याग की घटना को महाभिनिष्क्रमण कहा जाता है और उनतीस वर्ष की आयु में ये अपने पुत्र राहुल को और पत्नी यशोधरा को छोड़ कहा जाता है, गृह त्याग कर लेते हैं, घर छोड़कर चले जाते हैं। घर छोड़कर चले जाने को ही क्या कहा जाता है? बौद्ध धर्म में महाभिनिष्क्रमण कहा जाता है। क्या कहा जाता है? महाभिनिष्क्रमण कहा जाता है। और महाभिनिष्क्रमण कहने के पश्चात प्यारे दोस्तों कहा जाता है ये सबसे पहले कहाँ जाते हैं? यहाँ से निकल कर जाते हैं कहाँ? अपने घोड़े छंदक और सारथी छंदक और घोड़े घोड़े कंथक को साथ लेकर निकलते हैं और यमुना कहाँ तक? अनोमा नदी तक ये छोड़कर आते हैं। उसके बाद से ये निकलने चले जाते हैं, ये कषाय वस्त्र धारण कर लेते हैं और कषाय वस्त्र धारण करने के पश्चात सबसे पहले ये ज्ञान की तलाश में इधर उधर भटकते हैं। सबसे पहले वैशाली पहुंचते हैं, वैशाली के आलार कलाम से दीक्षा लेते हैं। कहा जाता है ये सांख्य के दर्शन की दीक्षा प्राप्त करते हैं पहले। उसके बाद फिर कहाँ जाते हैं ये, उसके बाद ये जाते हैं कहाँ पर? वैस राजगीर में जाता है। राजगीर में रुद्रक रामपुत्र, किससे यार दोस्तों? रुद्रक रामपुत्र किससे शिक्षा लेते हैं भाई? दूसरा इनका गुरु था रुद्रक रामपुत्र, वो था राजगृह में जाते हैं। राजगृह में इसका पूरा नाम था रुद्रक, रुद्रक रामपुत्र। रुद्रक रामपुत्र इसका दूसरा गुरु माना जाता है और दूसरे गुरु बना जाता है। सिद्धार्थ को ज्ञान प्राप्त होता है, कहाँ पर प्राप्त होता है भाई? पहला गुरु इनका अलारा कालाम, ये पहला गुरु का जाता होता है। दूसरा गुरु कौन? रुद्रक रामपुत्र होता है। दूसरे के बाद बात करें तो बेला की घाटी में चला जाता है। जब दोनों में कहा जाता है कि ये दोनों के ज्ञान से संतुष्ट नहीं होते, तो संतुष्ट नहीं के पश्चात कहाँ चले जाते हैं प्यारे दोस्तों? ये उरुवेला की घाटी चले जाते हैं, उरुवेला पे चले जाते हैं। वहाँ पर पांच साथी मिलते हैं, पांच साथी के साथ मिलकर तपस्या करते हैं। लेकिन छह और छह वर्ष की तपस्या के बाद सुजाता नामक महिला की हाथ से खीर खाकर ये अपनी तपस्या भंग कर देते हैं और ये गालियां देते हुए कहाँ सारनाथ की तरफ निकलते हैं। इनकी तपस्या भंग कर देते हैं। इसके पश्चात हमने देखा था कि निरंजना पुनपुन नदी के किनारे एक पीपल के वृक्ष के जाकर तपस्या करने लग जाते हैं। तपस्या करने लग जाते हैं। आठ दिन बाद इसे ज्ञान प्राप्त हो जाता है, जिसे संबोधि कहा जाता है। ज्ञान प्राप्त होने की घटना को बौद्ध धर्म क्या कहा जाता है? संबोधि कहा जाता है। और ये वृक्ष है क्या कहलाता है? बोधि वृक्ष कहलाता है। क्या कहलाता है भाई? बोधि वृक्ष कहलाता है। स्वयं सिद्धार्थ क्या कहलाता है? बोध कहलाता है। और ये स्थल है बोध ये स्थल क्या कहलाता है? बोध गया कहलाता है। क्या कहलाता है भाई? स्थल बोध गया कहलाता है, बोधि वृक्ष कहलाता है, ये सारी चीजें। बुद्ध को gautam buddha कहा जाता है। यहाँ से इसके साथ पैंतीस वर्ष की आयु में ज्ञान प्राप्त होता है। गृह त्याग उनतीस वर्ष की आयु में करते हैं। सारनाथ उपदेश देते हैं। कौंडिन्य वप्पा और महाकामा और अशागी, अशागी था कौन था? एक अशागी, अशागी, कौंडिन्य वप्पा, अशागी, माया, ये लगभग पांच थे और पांच व्यक्ति, पांच तो ये, पांच तो ब्राह्मण थे ये, एक व्यापारी, इनको यश नामक व्यापारी तो प्रथम उपदेश देते। क्या देते हैं ये? प्रथम उपदेश, इसका प्रथम उपदेश देते हैं। प्रथम उपदेश को धर्म चक्र प्रवर्तन कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? धर्म चक्र प्रवर्तन कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? धर्म चक्र प्रवर्तन कहते हैं। ये व्यक्तियों को ध्यान रखना। पश्चात बात करें प्यारे दोस्तों, नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट क्या देखा था? देखा था एक बार सिद्धार्थ कपिलवस्तु पर निकले थे। क्या निकले थे? भ्रमण पर निकले थे। ये थोड़ा सा रिटर्न में किया है भाई। बीमार व्यक्ति, जैसे जर्जर वृद्ध पुरुष, बीमार व्यक्ति, बीमार व्यक्ति, शव, ये सारी चीजें अपन बता चुके हैं। उसके बाद देखा वैशाली में प्रथम गुरु अलारा कालाम बने, दूसरा रामपुत्र, रामपुत्र बने, उदक पिंडक भी कहते हैं। क्या कहते हैं? उदक पिंडक के नाम से भी जानते हैं। ये सारी घटनाएं कौंडिन्य, वप्पा, असागी और महामाया भतीजे ये छह व्यक्ति थे। सात छह वर्ष की आयु के पश्चात कहा जाता है कि तपस्या करते हैं और इनके साथ इन्होंने पांच इनके साथी थे। ये क्या थे? ब्राह्मण थे। क्या थे ये? ये ब्राह्मण थे। क्या थे ये? पांच इनके ब्राह्मण साथी थे। ये भाई ये ब्राह्मण साथी थे, ब्राह्मण साथी थे। क्या थे ये? ब्राह्मण साथी थे और इनके साथ ये मिलकर तपस्या करते हैं। ठीक है, कहा जाता है कि ये सुजाता नामक महिला से ये खीर खाते हैं, तपस्या भंग कर देते हैं। गया में पीपल के वृक्ष के नीचे पुनपुन नदी या फल्गु नदी के किनारे क्या होता है? ज्ञान प्राप्त होता है। कब होता है प्यारे दोस्तों? आठ दिन बाद। कितने दिन बाद? आठ दिन तक ये पुनः तपस्या करते हैं। आठ दिन बाद ज्ञान प्राप्त हो जाता है। किनको प्राप्त हो जाता है भी? को सिद्धार्थ को ज्ञान प्राप्त हो जाता है। इसके बाद ये क्या कहलाते हैं? इन्हें ज्ञान प्राप्त होता है वैशाख पूर्णिमा या जिसे बुद्ध पूर्णिमा क्या कहते हैं भाई? वैशाख माह की पूर्णिमा जो आती है, जो बौद्ध धर्म में सबसे महत्वपूर्ण त्योहार माना जाता है। बोध गया स्थान क्या गया स्थान तथा जो बाद में क्या कहलाया? बोध गया कहलाया। वृक्ष क्या कहलाया? बोधि वृक्ष कहलाया। क्या कहलाया भाई? बोधि वृक्ष कहलाया। और बोधि वृक्ष किसका? अर्थात पीपल वृक्ष था, जिसका नाम क्या था? बोधि वृक्ष। इसके बाद पैंतीस वर्ष की आयु में हुआ था ये बोधि ज्ञान प्राप्त की घटना क्या कहलाई? संबोधि। क्या कहलाई भाई? संबोधि कहलाई। और सारनाथ में इन्होंने उपदेश दिए। वो जो पांच तो ब्राह्मण थे को और एक श्रेष्ठ यश छह व्यक्तियों को सारनाथ में उपदेश दिए, जिन्हें धर्म चक्र प्रवर्तन कहा जाता है। क्या कहा जाता है भाई? धर्म चक्र प्रवर्तन कहा जाता है। इसके बाद इनके प्रमुख घटनाएं जो जीवन बनाए हैं, इनका जिक्र किया था हमने। क्या क्या किया था भाई? गृह त्याग का को क्या कहते हैं? महाभिनिष्क्रमण कहते हैं। उसके बाद ज्ञान प्राप्ति को बोधि कहते हैं, प्रथम उपदेश को प्रवर्तन कहते हैं, और मृत्यु को क्या कहते हैं? महानिर्माण कहते हैं। क्या महापरिनिर्वाण कहते हैं। दीपक का बुझ जाना या जन्म मरण के चक्कर से मुक्ति पा लेना, क्या जन्म मरण के चक्कर से मुक्ति पा लेना, ये सारी चीजें क्या हो जाएगी भाई? ये जो जानकारी हमें मिलती है प्यारे दोस्तों, ये विशेष रूप से आपको ध्यान देना है। ठीक है प्यारे दोस्तों, अब क्या क्या कंडीशन है, ये सारी चीजें आपको देख लेनी है। क्या देख लेनी, अर्थात ये सारी चीजें हमने किस तरीके से देखी थी, यहाँ पर देखी थी। अब बात करते हैं नेक्स्ट, चलिएगा, चलिए बेटा अब बात करते हैं दीपक का बुझ जाना, यहाँ तक पढ़ लिया था। उसके बाद इसकी घटनाएं या प्रतीक चिन्ह, गर्भाधान का प्रतीक हाथी माना जाता है, जन्म का प्रतीक क्या माना जाता है, का प्रतीक अश्व को माना जाता है, कमल या सांड को माना जाता है, गृह त्याग का प्रतीक को माना जाता है, ज्ञान का प्रतीक बोधि वृक्ष को माना जाता है, प्रथम उपदेश धर्म चक्र, धर्म चक्र के साथ कहा जाता है या धर्म चक्र प्रथम परिवर्तन कहा जाता है, जिसे निर्वाण का पद चिन्ह माना जाता है, और उनका मृत्यु का प्रतीक इनके स्तूप को माना जाता है, माना जाता है भाई स्तूप को माना जाता है। स्तूप आपने देखा होगा, इस प्रकार से हमने आकृति बनाई थी। ये दरवाजा होता है, इसके दोष होता है, इस प्रकार से हमने देखा था बुद्ध भल्लिक और तपस्ु, इसको भल्लिक और तपस्ु चारों को अपना शिष्य बनाया था। दोस्तों बौद्ध संघ की स्थापना की सारनाथ, बौद्ध संघ की स्थापना कर दी सारनाथ की बौद्ध संघ की स्थापना की, और बौद्ध संघ की स्थापना कर देने के पश्चात कहा जाता है प्रमुख शर्तें क्या क्या थी। सबसे पहले तो इसमें जो प्रवेश दिया जाएगा उस बालक की उम्र लगभग पंद्रह साल से ज़्यादा होनी चाहिए, नहीं कि पंद्रह साल से कम वाले उम्र वाले व्यक्तियों को इसमें बौद्ध संघ में प्रवेश नहीं दिया जाएगा, सीधी सी बात। उसके बाद ऐसे व्यक्ति जो बीमार, चोर या फिर हत्यारा हो या फिर किसी ऋणी हो या राजा का सेवक राजा का दास हो, को बौद्ध धर्म में संघ में शामिल नहीं किया जाएगा। महिलाओं को बौद्ध धर्म में बौद्ध संघ में बौद्ध संघ में प्रवेश लेने की अनुमति भाई बौद्ध महिलाएं शामिल नहीं होती। बात, बात करें तो कहा जाता है बौद्ध महिलाएं बौद्ध संघ में प्रवेश नहीं किया करती वर्णों को, अर्थात सारे जितने भी वर्ण हैं आपके, कोई जाति प्रथा का भेदभाव नहीं था प्यारे दोस्तों, सभी लोग इसमें शामिल हो सकते हैं। ये सबके लिए एक जैसा था, एक समान होने के कारण आज सभी लोग इसमें एक पर पंद्रह वर्ष से कमाई वाले नहीं ले सकते, ये विशेष रूप से। चलिए।
ये तो देख लिया हम, ठीक है, पंद्रह वर्ष से कम वाले भाग नहीं लेंगे। अब इसके बाद ये बौद्ध संघ की स्थापना होने के बाद प्यारे दोस्तों हम आगे बढ़ते हैं। क्या बढ़ते हैं भाई? आगे बढ़ते हैं। और आगे बढ़ने के पश्चात कहा जाता है, क्या कहा जाता है भाई, यहाँ पर देखिए बौद्ध संघ की बात ही कर रहे थे हम। बौद्ध संघ में यहाँ तक हमने जिक्र कर लिया। बौद्ध संघ में कहा जाता है कि इनका एक शिष्य था आनंद और एक था उपाली। कौन था भाई? एक तो आनंद और एक उपाली, जो शिष्य था महात्मा बुद्ध का था। आनंद के कहने पर ये महिलाओं को प्रवेश देते के कहने पर ये वैशाली में जाते हैं, राज के सारनाथ के बाद कुछ समय तक वैशाली में जाते हैं। वैशाली में जाने के पश्चात कहा जाता है कि इनका प्रिय शिष्य, इनका प्रिय शिष्य कौन था? आनंद। आनंद के कहने पर ये महिलाओं को बौद्ध धर्म में प्रवेश दे देते। और ये इसी समय ये बात कहते हैं कि अगले आने वाले पाँच सालों में कौन? महात्मा बुद्ध की बात करें प्यारे दोस्त, अगले अगले आने वाले 500 सालों में बौद्ध धर्म का अस्तित्व समाप्त की या पतन की ओर चला जाएगा, क्या समाप्त या पतन की ओर चला जाएगा, ऐसा कहने वाले को महात्मा बुद्ध इसलिए कहते हैं कि महिलाओं को संघ में। प्यारे दोस्तों तो कहा जाता है कि बौद्ध धर्म प्रवेश की बात करें तो क्या चर्चाएं करते हैं, चलिए नेक्स्ट। बौद्ध संघ में, बौद्ध संघ में महिलाओं महिलाओं का प्रवेश। बौद्ध संघ में महिलाओं का प्रवेश कहाँ से होता है? ये ये कहा जाता है वैशाली। कहाँ से होता है? कहाँ पर किया दिया जाता है? अब बात करते हैं कैसे दी, तो यहाँ ध्यान रखना है। अभी हमने बात की बात की भाई, चलिए महात्मा बुद्ध के शिष्य या gautam buddha के शिष्य आनंद के कहने पर बौद्ध धर्म में, बौद्ध संघ में, बौद्ध संघ में महिलाओं को प्रवेश दिया गया। महिलाओं को प्रवेश दिया गया। किसको प्रवेश दिया गया? महिलाओं को प्रवेश दिया गया। और कहा जाता है पहली जो महिला संघ की जो भिक्षुणी बनी प्यारे दोस्तों, वो कौन बनी? इनकी खुद कहा जाता है प्रवेश दिया गया। कहाँ पर? वैशाली की नगरवधू आम्रपाली। और कहा जाता है कि कौशल का डाकू था अंगुलीमाल, इसको भी कहा जाता है कि पहले तो ये वैशाली में कहा जाता है इनकी क्या प्यारे दोस्तों की प्रथम जो वर्ण थी वैशाली की नगरवधु हुआ करती थी आम्रपाली। कौन प्यारे दोस्तों? आम्रपाली। आम्रपाली ऐसे सोचकर आते कि बुद्ध को तो एक बार में हम क्या कर लेंगे, अपनी ओर मिला लेंगे। और कहा जाता है हमारे क्या, हमारे जो काम वासना है, इस काम वासना की उन्होंने भी प्रभावित कर देंगे। ऐसा कर, सोचकर कौन आती है? आम्रपाली। लेकिन जब बुद्ध के पास आती है, बुद्ध की शरण में आती है, तो शरण में आने के पश्चात बुद्ध कहते हैं कि आपने ये इतने दिनों से या इतने वर्षों से, भाई सबसे पहले तो उसको पता चल ही गया था बुद्ध को ये कौन है, कि आपने जो काम किया है वो किस दृष्टि से किया है, वासना की दृष्टि से किया है या एक रोजगार की दृष्टि से किया है। तो कहा जाता है कि ये कहती है हमें, अर्थात आपके मन में ऐसा भाव नहीं आया कभी भी कि आप क्या कर रहे हैं क्या नहीं आया तो था, लेकिन कहा जाता है कि लेकिन उसको हमने टिकने नहीं दिया, तो फिर कोई दिक्कत नहीं है। और कहा जाता है कि ये आम्रपाली को क्या बना लेते हैं, अपनी शिष्य। क्या कहाँ पर प्यारे दोस्तों? वैशाली की नगरवधु। कौन? वैशाली। कौन प्यारे दोस्तों? वैशाली की नगरवधु। वैश्या थी ये, नगर वधु, नगरवधु या वैश्या, वैश्या भी कह सकते हैं आप। वैश्या आम्रपाली, आम्रपाली बौद्ध की शिष्या बनी, बौद्ध बुद्ध की शिष्या बनी और बौद्ध संघ में शामिल हुई। ठीक है प्यारे दोस्तों, नेक्स्ट बात करें तो कौशल का, कहाँ का? कौशल का अंगुलीमाल डाकू। कौन प्यारे दोस्तों? अंगुलीमाल डाकू। अंगुलीमाल डाकू ये भी किसका बना? बुद्ध का शिष्य बना। क्या बना? ये भी बुद्ध का शिष्य बना। क्या बना? शिष्य बना। ये भी कहा जाता है बुद्ध का शिष्य बना और बुद्ध का शिष्य बनने के पश्चात कहा जाता है कि ये बहुत बड़ा डाकू हुआ करता था, बुद्ध के सामने कई समस्याएं खड़ी की थी, लेकिन बुद्ध के सामने ये अंत में नतमस्तक हुआ और नस्त बुद्ध का या बौद्ध संघ का क्या बन जाता है, सदस्य बन जाता है, कौन बन जाता है? डाकू, जो एक बहुत बड़ा डाकू हुआ करता था। ठीक है, सर्वाधिक शिष्य इसके कहाँ के थे भाई? कौशल के थे। कहाँ के थे भाई? कौशल के थे, याद रखना। सर्वाधिक शिष्यों की बात करें, सर्वाधिक सर्वाधिक शिष्य कौशल के थे। कहाँ के थे भाई? कौशल के, कौशल के थे। ठीक है, सर्वाधिक उपदेश, सर्वाधिक उपदेश कहाँ दिए भाई? श्रावस्ती में दिए। कहाँ दिए? श्रावस्ती। कहाँ पर दिए भाई? श्रावस्ती में दिए। श्रावस्ती में सर्वाधिक उपदेश, बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश कहाँ पर दिए? श्रावस्ती में दिए, याद रखने। सर्वाधिक शिष्य तो कहाँ के थे? कौशल के थे, लेकिन सर्वाधिक समय, अधिक समय तक कहाँ रुके? अधिक समय तक कहाँ रुके? अधिक समय तक। प्रथम इन्होंने वर्षा काल कहाँ बिताया? यहाँ पर देखते हैं। प्रथम वर्षा काल सारनाथ में बिताया। प्रथम वर्षा काल सारनाथ में बिताया। ठीक है, इसके बाद सर्वाधिक उपदेश कहाँ पर दिए? श्रावस्ती में दिए। कहाँ दिए भाई? श्रावस्ती में। सर्वाधिक उपदेश कहाँ पर दिए? श्रावस्ती में दिए। ये विशेष रूप से ध्यान रखें। इन्होंने कहा जाता है कि यहाँ पर, कहाँ पर प्यारे दोस्तों, सारनाथ में प्रथम वर्षा काल, अर्थात ऐसी मान्यता है कि जो बौद्ध धर्म था, बौद्ध धर्म के साधु आठ महीने तक तो क्या देते थे, उपदेश देते थे, एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाया करते थे, लेकिन कहा जाता है अंत में चार महीने जो बरसात के महीने, उस बरसात के महीने में एक ही स्थान पर रहकर क्या करते थे, तो बिताते थे, वर्षा काल को बिताते थे। बरसात में कहा जाता है कि एक स्थान से दूसरे नहीं जाया करते थे। के बाद दोस्तों बरसात काल, सर्व पहला बरसात काल इन्होंने कहाँ बताया, बिताया? सारनाथ में। कहाँ बिताया भाई? सारनाथ में। ध्यान।
चार सौ तिरसठ ईसा पूर्व में कहा जाता है बुद्ध की मृत्यु हो जाती है कहाँ पर? कुशीनगर में। देखिए क्या चंदू नामक व्यक्ति, कुशीनगर कहाँ पर प्यारे दोस्तों? पावा, पावा कहते हैं या कुशीनगर कहते हैं, या फिर कहा जाता है कि पावा में। यहाँ पर कुशीनगर में इनकी मृत्यु कैसे हो जाती है? मृत्यु हो जाती है चंदू नामक व्यक्ति। क्या यहाँ कहा जाता है कि यहाँ का क्या करते हैं, सुकर मांस, सुकर मांस खाने के कारण या सुकर माधव बात करें, सुकर माधव खाने के कारण कहा जाता है कि इनके भोजन में क्या सुअर का मांस मिला देता है और इसके खाने से इनके उदर पीड़ा होती है, उदर पीड़ा होने के कारण चार सौ कब हो जाती है भाई? चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हो जाती है इनकी मृत्यु ये gautam buddha अस्सी वर्ष की आयु में। कितने वर्ष की आयु में? हाँ, ध्यान रखिएगा प्यारे दोस्तों, चार सौ तिरासी कब की बात करें प्यारे दोस्तों? चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व, चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व gautam buddha की मृत्यु, gautam buddha की मृत्यु कुशीनगर नगर या पावा, क्या कह सकते हैं? कुशीनगर या पावा, कुशीनगर या पावा या कुशीनगर या पावा में कहा जाता है चंदू नामक एक व्यक्ति था, के हाथ से, या कशिया भी कहते हैं या देवरिया भी कहते हैं, इसको क्या कहते हैं? देवरिया, जो गोरखपुर में मिलता है, कहाँ पर पड़ता है? कुशीनगर कहते हैं या देवरिया, देवरिया गोरखपुर कहाँ पर भी दोस्तों? देवरिया गोरखपुर में हो जाती है। यहाँ पर कहा जाता है कि मृत्यु होती है ये चंदू, इसकी बात करें चंदू नामक व्यक्ति द्वारा द्वारा शुकर माधव, शुकर शुकर माधव खिलाने के कारण, शुकर माधव यानी सुअर का मांस, सुअर, सुअर का मांस, सुअर का मांस खिलाने के कारण, ठीक है, इनकी मृत्यु चंदू नामक व्यक्ति के द्वारा क्या खिलाया गया इनको? सुअर माधव या शुकर का मांस खिलाया गया, कारण कहा जाता है इनकी जाती है पाँच सौ तिरसठ ईसा चार सौ तिरसठ ईसा पूर्व में। याद रखिएगा प्यारे दोस्तों, चार सौ तिरसठ ईसा पूर्व में इनकी मृत्यु हो जाती है किनकी? भाई मृत्यु के पश्चात इनका जो अंतिम संस्कार किया गया, इनका अंतिम संस्कार, अंतिम संस्कार, अंतिम संस्कार, अंतिम संस्कार, इनका अंतिम संस्कार मल्लों के द्वारा किया गया, के द्वारा, मल्लों द्वारा किया गया, मल्लों द्वारा किया गया, ठीक है, मल्लों द्वारा किया गया। इनके अंतिम संस्कार के बाद अस्थियों को आठ भागों में बांट लिया गया। अंतिम संस्कार के बाद, अंतिम संस्कार के बाद अस्थियों को आठ भागों में बांट लिया गया। अस्थियों को, तो प्यारे दोस्तों, अस्थियों, अस्थियों को आठ भागों में, कितने भागों में? आठ भागों में बांटा गया। कितने भागों में बांटा गया? बांटा गया, ठीक है। और आठ आठ भागों में बांटकर आठ स्थानों पर, क्या आठ स्थानों पर इनकी, इनकी अस्थियां रखी गई। क्या रखी गई? अस्थियां, अस्थियां रखी, रखी गई, ठीक है। और रखी गई और जहां पर किसका स्तूप का निर्माण किया, रखी गई, वहां रखी गई जहां पर स्तूप का निर्माण करवाया गया। किसका निर्माण कराया गया प्यारे दोस्तों? स्तूप का निर्माण करवाया गया। आठ स्थानों पर अस्थियां रखी गई इनकी, किन की रखी अस्थियां रखी गई? gautam buddha की अस्थियों को आठ स्थानों पर रखा गया और आठ स्थानों पर क्या का निर्माण करवाया गया। किसका निर्माण करवाया गया प्यारे दोस्तों? अर्थात जहां जहां अस्थियां रखी गई थी वहां वहां क्या बनाया गया? स्तूप बनाया गया। प्यारे दोस्तों इस रूप से ध्यान। अब नेक्स्ट बात करते हैं भाई, नेक्स्ट जो चर्चाएं करने जा रहे हैं कि जो बौद्ध धर्म है, बौद्ध धर्म में कहा जाता है कि हाँ, एक चीज और ध्यान रख लेना कि मृत्यु हिरण्यवती नदी के किनारे हुई। मृत्यु कहाँ हुई अभी? हिरण्यवती नदी के कहाँ पर हुई है? ये किनारा में। यहाँ पर नदी की बात करें तो नदी कौन सी थी? हिरण्यवती, हिरण्यवती नदी, हिरण्यवती नदी के तट पर, ठीक है, हिरण्यवती नदी के तट पर इनकी मृत्यु हुई थी। कि वही महात्मा बुद्ध की मृत्यु कहाँ पर या gautam buddha की मृत्यु कहाँ पर? हिरण्यवती नदी के तट पर हुई थी। चलिएगा नेक्स्ट बातें करते हैं भाई। अब जो बातें करने जा रहे हैं हम, अब किसकी बातें करते हैं? बौद्ध धर्म की शिक्षाएं या फिर चार आर्य सत्य की बात करें, चार आर्य सत्य की बात करें, बौद्ध धर्म की शिक्षाएं या चार आर्य सत्य क्या है? बौद्ध धर्म की शिक्षाएं ठीक है, या चार आर्य सत्य, चार आर्य सत्य, चार आर्य सत्य या बौद्ध धर्म क्या क्या थी? सबसे पहले दुख, क्या दुख, दुख समुदाय, दुख, दुख समुदाय, दुख निरोध और दुख निरोध प्रतिपदा। क्या? दुख निरोध प्रतिपदा, ठीक है, दुख निरोध गामिनी प्रतिपदा। अर्थात ये चार, अर्थात सबसे पहले कहा दुख, ये संसार दुखों से भरा हुआ है। क्या कहा महात्मा बुद्ध ने? ये संसार दुख से भरा हुआ है। यहाँ पर एक एक को मैं लिखता जाता हूँ और आपके सामने इसका विवरण भी देता जाता हूँ। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले सबसे पहले बात करें दुख, कौन सा दुख? संसार दुखों से भरा हुआ है। किसकी बात करें भाई? चार आर्य सत्य की बात कर रहे हैं तो चलिए चलिए पहला पहला आर्य सत्य क्या है या चार यहाँ पर लेता हूं, दुख, दुख और दुख यानी कि संसार दुखों से भरा हुआ है। किसकी बात करें प्यारे दोस्तों? दुख, तो दुख क्या है? संसार दुखों से भरा हुआ है। तो इस सामने क्या कहा? संसार, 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 संसार दुखों से भरा है। ठीक है, इसका मतलब क्या है? अर्थात gautam buddha ने क्या देखे थे? चार व्यक्तियों को देखा था, गृह त्याग किया था, तो उसने चारों ओर दुखी दुख दुखी दुख दुखी दुख देखा। उसने क्या कह दिया? संसार दुखों से भरा हुआ है। क्या? दुखों से भरा हुआ है। ठीक है प्यारे दोस्तों, की बात का है कही उन्होंने दुख निरोध। किसकी बात करें? दूसरा जो सत्य बताया या आर्य सत्य बताया, दुख समुदाय। दूसरा क्या है? दुख समुदाय। क्या? दुख समुदाय, दुख समुदाय, समुदाय। दूसरा आर्य सत्य क्या है? दुख समुदाय। अर्थात इस दुख के चारों प्यारे दोस्तों किसकी? अज्ञान व तृष्णा दुख के कारण है। अज्ञान और तृष्णा दुख के कारण है। के कारण है अज्ञान, अज्ञान व तृष्णा दुख दुख के कारण है। क्या बताया? अज्ञान और तृष्णा क्या है? दुख के कारण बताया है। दुख समुदाय में क्या कहा गया और दुख समुदाय का मतलब क्या होता है? अज्ञान और तृष्णा दुख के कारण है। जिस व्यक्ति को ज्ञान नहीं है, जिसका अपनी शारीरिक क्षमताओं का तो दुख तो आना ही है। तृष्णा यानी कि दूसरी चीजों को पाने की अपनी तृष्णा, उसको भी पालू, उसको भी पालू, उसको भी पालू, हम बिना वजह दुखी होते हैं। यार उसके पास तो कार है, मेरे पास गाड़ी है, है? ठीक है, तो उसको देखकर अपना अपने पास भी कार होनी चाहिए, क्या अपने पास भी कार होनी चाहिए, उसके पास तो बुलेट गाड़ी है, अपने पास स्प्लेंडर है। ये सारी क्या है? अपनी तृष्णा है। यार उसकी बीवी तो इतनी सुंदर है, अपनी बीवी कितनी कम सुंदर है, अर्थात तो उसके ये है, उसके ये नहीं है। ये सारी चीजें क्या है? अपनी तृष्णा है, पाने की लालसा या तृष्णा कहते हैं। ये हमें दुखी करके रखते हैं। या हमेशा हम यही सोचते रहते हैं मेरे पास ये नहीं है, वो नहीं है, वो है, ये नहीं है। ये एक समुदाय का निर्माण करते हैं सारे दुख। तो इस कारण दुख को क्या कहा? दूसरी क्या कहा? दुख समुदाय। तीसरी बात करें प्यारे दोस्तों, दुख निरोध, अर्थात दुख, दुख पर विजय प्राप्त करने की की जा सकती, दुख निरोध। तीसरी जो बात करें, तीसरी क्या प्यारे दोस्तों? दुख, दुख निरोध, दुख निरोध, क्या? दुख निरोध। और दुख निरोध तीसरा आर्य सत्य क्या है? दुख निरोध, अर्थात दुख पर विजय प्राप्त की जा सकती। इस पर, दुख पर, दुख पर विजय, विजय प्राप्त की जा सकती है। दुख पर विजय प्राप्त की जा सकती है। दुख पर विजय प्राप्त कैसे करें? अर्थात इन चीजों को अपना लें, अर्थात बौद्ध धर्म की शिक्षाओं को अपना लें। बौद्ध धर्म की शिक्षा आकर आप दुख पर विजय प्राप्त कर सकते हो। क्या कर सकते हो भाई? दुख पर विजय प्राप्त कर सकते हो। दुख निरोध में यह कहा गया कि दुख पर विजय प्राप्त की जा सकती है, सनातन से ही है। ठीक है प्यारे दोस्तों, अब दुख पर विजय प्राप्त की जा सकती, ये तो कर सकते हैं। इसके बाद बात करें तो कहा जाता है दुख निरोध गामिनी प्रतिपदा, निरोध, दुख निरोध गामिनी प्रतिपदा। चौथे की बात करें, दुख, दुख निरोध गामिनी प्रतिपदा, दुख निरोध गामिनी प्रतिपदा। दुख निरोध गामिनी प्रतिपदा का मतलब क्या है प्यारे दोस्तों? यहाँ पर क्या कहना चाहते हैं? अष्टांगिक मार्ग या अष्टांगिक कर्म का अभ्यास कीजिए। किसका? अष्टांगिक कर्म व अभ्यास दुखों या दुख समाज से मुक्ति क्या कहा गया? देखिए, अष्टांगिक मार्ग जो कहा जाता है किसमें दिए गए हैं? बहुत अष्टांगिक मार्गों के द्वारा दुख से क्या किया जा सकता है? ये प्राप्त कर अभ्यास के द्वारा और अष्टांगिक मार्गों पर चलकर दुख से सांत्वना मिल सकती है। ये विशेष ध्यान रखना है। क्या क्या है? अष्टांगिक कर्म व अभ्यास दुख समाधान है। अष्टांगिक मार्ग देखिएगा, अष्टांगिक मार्ग व अष्टांगिक मार्ग व अभ्यास, किसकी बात कर रहे हैं प्यारे दोस्तों? अभ्यास। अष्टांगिक मार्ग व अभ्यास क्या है प्यारे दोस्तों? दुख समाज है। क्या है? दुख, दुख समाज है। ठीक है, समाज है, अर्थात दुख अभ्यास करके हम दुख समाज से, ये हमें जानकारी कौन देता है? चार आर्य सत्य देते हैं। इसके पश्चात आगे बढ़ने का काम करें प्यारे दोस्तों, क्या सिचुएशन आती है हमें आगे बढ़ने में, देखिएगा ये सारी चीज़ें की जानकारी मिल जाती है और जानकारी मिल जाने के पश्चात प्यारे दोस्तों क्या कंडीशन होती है, चलिएगा। अष्टांगिक मार्ग, यहाँ पर एक बात हुई अष्टांगिक मार्ग, तो इस अष्टांगिक मार्ग की बात करें। अष्टांगिक मार्ग अर्थात क्या क्या है अष्टांगिक मार्ग, किसे कहें अष्टांगिक मार्ग? जो महात्मा बुद्ध के द्वारा अष्टांगिक मार्ग बताया गया है उसके बारे में चर्चाएं करेंगे। बात कर रहे हैं अष्टांगिक, अष्टांगिक मार्ग। अष्टांगिक मार्ग क्या है? अष्टांगिक मार्ग क्या है प्यारे दोस्तों? अष्टांगिक मार्ग में आठ प्रकार के क्या दिए हैं? आठ प्रकार के शब्द दिए। सम्यक, सम्यक दृष्टि, सम्यक दृष्टि, दूसरा सम्यक वाणी, संकल्प, सम्यक संकल्प, सम्यक संकल्प, तीसरा सम्यक वाणी, चौथा सम्यक कर्म, पांचवा सम्यक आजीव। और इसके बाद सम्यक छठवां सम्यक व्यायाम। और सातवां सम्यक सम्यक स्मृति। और आठवां सम्यक समाधि। ये अष्टांगिक मार्ग बताया, अर्थात इन पर चलोगे तो ये क्या है, ये अष्टांगिक मार्ग बताया। किसके द्वारा बताया गया अभी? ये gautam buddha के द्वारा अष्टांगिक मार्ग बताया गया। कौन सा? सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वाणी, सम्यक कर्म, सम्यक आजीव, सम्यक व्यायाम, सम्यक स्मृति और सम्यक समाधि। अर्थात इन पर चलने से आपको मोक्ष की प्राप्ति हो सकती है और ये अष्टांगिक मार्ग है। ठीक है, ये क्या है? इनके अभ्यास करने से आपको समाज से छुटकारा मिल सकता है, यानी कि प्राप्ति है। ये कौन कहते हैं? महात्मा बुद्ध कहते हैं। क्या कहते हैं? महात्मा बुद्ध कहते हैं कि इनके द्वारा हम इन मार्गों पर चले तो कहा जाता है हमें क्या प्राप्त हो सकता है? मोक्ष प्राप्त हो सकता है। नेक्स्ट बात करें, अब बात करें तो प्यारे दोस्तों, इनके जो कहा जाता है बौद्ध धर्म के अनुयायी दो प्रकार के हुआ करते थे। बौद्ध धर्म के अनुयायी की बात करें, बौद्ध धर्म के अनुयायी, बौद्ध धर्म के अनुयायी कितने प्रकार के थे? दो प्रकार। कितने प्रकार के होते थे? दो प्रकार के होते थे। कौन से होते थे? पहले यहाँ पर दोनों की चर्चाएं करेंगे, क्या क्या कंडीशन होती है। यहाँ पर बौद्ध धर्म के अनुयायी कितने प्रकार के? दो प्रकार। कितने प्रकार के? दो प्रकार के। एक तो भिक्षुक कौन होते थे? एक तो एक तो भिक्षुक, भिक्षुक या भिक्षुणी, जो महिलाएं वो भिक्षुणी कहलाएगी, भिक्षुणी, भिक्षुक या भिक्षुणी, या उपासक या उपासिकाएं, उपासक, उपासक, उपासक या उपासिका, उपासिका।
उपासक या उपासिका, ये दो प्रकार के क्या होते थे? जहां पर बौद्ध धर्म में दो प्रकार के अनुयायी का जिक्र किया है। अर्थात इसमें बात करें ये क्या कहलाते, कौन कहलाते थे, अर्थात इसकी चर्चा करें तो बौद्ध धर्म की, बौद्ध धर्म के दस शील गुणों को मानने वाला, दस शील को मानने वाला भिक्षुक कहलाता था। क्या? भिक्षुक कहला भिक्षुक कहलाता था। अर्थात इसमें दीक्षित होने की परंपरा को क्या कहा जाता था? इसमें जो दीक्षित होने की परंपरा है या जो प्रक्रिया हुआ करती थी उसको कहा जाता है अणोज्या कहा जाता था। क्या कहा जाता? प्रवज्या कहा जाता। बौद्ध धर्म में दीक्षित होने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता था? प्रवज्या। इनके लिए जो बौद्ध धर्म में, बौद्ध धर्म में दीक्षित होने की प्रक्रिया क्या कहलाती थी? प्रवज्या। प्रवज्या क्या कहलाती थी भाई? प्रवज्या कहलाती। इनके लिए जो भिक्षुक या भिक्षुणी होती थी उनके लिए बौद्ध धर्म में शामिल होने की परंपरा थी या प्रक्रिया थी, उसे क्या कहा जाता? अर्थात बौद्ध धर्म में दस सील दिए गए, दस सील गुण दिए गए, उन सील गुणों को मानने वाले को क्या कहलाएंगे? अर्थात सीधी सी बात है कि गृहस्थ जीवन, यहाँ पर मात्र पंद्रह साल, पंद्रह साल की आयु के बाद वाले बौद्ध भिक्षु बन जाते थे। अर्थात किसी प्रकार से मोह माया ये पूर्ण तरह से लिप्त रहते थे। इनको कठोर साधनाएं करनी पड़ती, कई वर्षों तक इनको तपस्याएं करनी पड़ती थी और कहा जाता है उसके बाद इनको ज्ञान प्राप्त होता था, तब जाके ये बौद्ध धर्म दीक्षाएं लिया करते थे। दीक्षा लेने के पश्चात इनको कठोर तप करना पड़ता था। सीधी सी बात ये, ये ग्रस्त नहीं होते थे। इनके मतलब ये है कि क्या है कि इनको ग्रस्त जीवन से दूर रखा जाता था, मतलब पूरा का पूरा ब्रह्मचर्य का पालन करने वाले हुआ करते थे। क्या करने वाले होते थे? ब्रह्मचर्य का पालन करने वाले हुआ करते थे बौद्ध धर्म। और बातें करें यहाँ पर क्या जानकारियां मिलती प्यारे दोस्तों, उपासक, उपासक में बात करें तो ये ग्रस्त हुआ करते थे। क्या हुआ करते थे? ग्रस्त जीवन के साथ जीने के साथ, ग्रस्त जीवन के साथ साथ कहा जाता है बौद्ध धर्म में शामिल वाले, होने वाले व्यक्ति उपासक कहलाते। ग्रस्त जीवन के साथ या ग्रस्त जीवन के साथ रहते हुए व्यक्ति कहाँ पर बौद्ध धर्म को स्वीकार कर ले, अपना ले, तो वो क्या कहलाते थे? उपासक। क्या कहलाते थे? उपासक कहलाते थे। और इनमें जो प्रक्रिया है, में बौद्ध धर्म में जो दीक्षित होने की वो प्रक्रिया है प्यारे दोस्तों, वो अलग कहा जाता है कि इसे उपसंपदा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? उपसंपदा कहा जाता है। तो यहाँ पर क्या लिखें, यहाँ पर हमें ध्यान रखना है प्यारे दोस्तों, क्या ध्यान रखना है, यहाँ देखिएगा, गृहस्थ जीवन के साथ, किस साथ प्यारे दोस्तों, गृहस्थ जीवन के साथ बौद्ध धर्म, क्या गृहस्थ जीवन के साथ तो या गृहस्थ जीवन जीते हुए बौद्ध धर्म को अपनाने वाले, गृहस्थ जीवन जीते हुए बौद्ध धर्म को अपनाने वाले, ठीक है, क्या कहलाते थे? उपासक कहलाते थे। इनमें इनकी बौद्ध धर्म में दीक्षित होने की प्रक्रिया, बौद्ध धर्म में दीक्षित होने की प्रक्रिया उपसंपदा, उप उपसंपदा कहलाती, संपदा उपसंपदा कहलाती थी। गृहस्थों के लिए उपसंपदा कहलाती थी, इधर प्रव्रज्या कहलाती थी। गृहस्थ अगर बौद्ध धर्म में शामिल हुए, उपासक या उपासिका बन रहे हैं के लिए उपसंपदा होती थी, और इधर भिक्षुक या भिक्षुणी बन रहे हैं प्रव्रज्या होती थी। ये दो प्रकार के नियम थे किसके? बौद्ध धर्म के लिए, जो बौद्ध धर्म में दीक्षित होने के लिए प्रयोग में लिए जाते थे। ये विशेष आपको। अब बात करें तो बौद्ध धर्म के त्रिरत्न अलग अलग है। बौद्ध धर्म के त्रिरत्न क्या क्या है, बौद्ध धर्म के त्रिरत्नों को देख लेते हैं। बौद्ध धर्म संघ, बौद्ध धर्म के त्रिरत्न, त्रिरत्न कौन कौन से हैं? पहला, दूसरा और तीसरा। बौद्ध धम्म संघ क्या है ये? बौद्ध धम्म संघ, ये बौद्ध धर्म के क्या है, ये कहा जाता है, ये त्रिरत्न माना जाते हैं। बुद्ध यानी बुद्ध की ज्ञान या बुद्ध की कहे हुए अनुसार चलना, ये बुद्ध कहलाते थे। और दूसरा बात करें धम्म, अर्थात बुद्ध के अनुसार जो शिक्षाएं दी गई उसके ऊपर कायम रहना धम्म कहलाते थे। संघ, बुद्ध के संघ द्वारा जो उपदेश दिए गए या संघ में जो उपदेश दिए गए या समूह में जो उपदेश दिए गए क्या कहलाता है, संघ के। ये सारी चीजें आपको ध्यान रखनी है बुद्ध धम्म संघ के बारे में, अर्थात बौद्ध धर्म को प्रचारित करने या कहा जाता है कि यहाँ पर क्या किया गया बौद्ध धर्म प्रचार करने के लिए त्रिरत्न ध्यान रखने आपको बुद्ध धर्म, ये इस रूप से ध्यान रखना है। पहला, दूसरा और तीसरा, ये त्रिरत्न कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? बुद्ध धर्म के, बुद्ध धर्म के या बौद्ध धर्म के त्रिरत्न क्या कहलाते हैं, याद रह जाएगा। चलिए आगे और चर्चाएं करते हैं भाई। ये तो तीनों रत्न हो गए, और चर्चाएं करते हैं। कहा जाता है कि बौद्ध धर्म में चार संगीतियां हुई। कितनी संगीतियां? चार बौद्ध संगीति। बौद्ध धर्म में की बात करें, बौद्ध धर्म में, धर्म में चार, चार बौद्ध, बौद्ध संगीतियां हुई। ठीक है, ये संगीतियां हुई भाई, चार बौद्ध संगीति, विशेष रूप से ध्यान। प्रथम जो बौद्ध संगीति है अर्थात ये हुई बुद्ध की मृत्यु के बाद, इसके बाद बुद्ध की मृत्यु के समय, मृत्यु के समय कब हुई? बुद्ध की मृत्यु के समय। प्रथम बौद्ध संगीति की बात करें तो देखिएगा प्यारे दोस्तों क्या जानकारियां मिलती हैं। प्रथम बौद्ध संगीति फर्स्ट बौद्ध संगीति, प्रथम बौद्ध संगीति, प्रथम बौद्ध संगीति की बात करें ये कहाँ हुई भाई? भाई ये प्रथम बौद्ध संगीति की बात करें तो ये हुई थी अपने 400 कब? चार सौ तिरासी ईसा पूर्व। कब हुई प्यारे दोस्तों? चार सौ तिरासी ईसा पूर्व, जब बुद्ध की मृत्यु हुई, अर्थात बुद्ध ने महापरिनिर्वाण प्राप्त किया। क्या महापरिनिर्वाण प्राप्त किया या महापरिनिर्वाण को प्राप्त हुए कौन? बौद्ध। याद रखिएगा महापरिनिर्वाण कहा जाता है ये राजगृह में हुई। कहाँ पर हुई भी? ये स्थान देखें तो इसका स्थान, स्थान की बात करें तो ये राजगृह में। कहाँ पर हुई? राजगृह में। कहाँ पर हुई? ये राजगृह में हुई। कौन सी बौद्ध संगति? प्रथम बौद्ध संगति राजगृह में हुई। कहा जाता है कि यहाँ पर राजगृह में सप्तपर्णी गुफा में हुई। कौन सी? सप्तपर्णी गुफा में, सप्तपर्णी, सप्तपर्णी गुफा में हुई, में हुई सप्तपर्णी गुफा में, सप्तपर्णी गुफा में ये होती है प्रथम बौद्ध संगीति। पश्चात यहाँ शासक की बात करें, की बात करें शासक, इस समय कहा जाता है शासक कौन था भाई? शासक की बात करें, शासक की बात करें तो शासक यहाँ पर शासक की बात करें तो अजात शत्रु कौन था? अजात शत्रु जो हर्यक वंश का था, कि कौन था भाई? अजात शत्रु।
अजात शत्रु, अजात शत्रु, अजात शत्रु, अजात शत्रु जो किस का था? अजात शत्रु किसका? हर्यक वंश का, हर्यंक वंश का था। कौन का था? ये हर्यक वंश का जो माना जाता है, कौन रखता था? ये हर्यक वंश से संबंध रखता था। यहाँ पर अध्यक्ष की बात करें, किसकी बात करें? अध्यक्ष की बात करें, अध्यक्ष की बात करें तो महाकश्यप किसको बनाया गया? महा महाकश्यप किसको बनाया गया? महाकश्यप इसको अध्यक्ष बनाया गया। किसका अध्यक्ष बनाया गया अभी? कम अध्यक्ष, इस पहली बौद्ध संगति का अध्यक्ष किसको बनाया गया? महाकश्यप को प्रथम बौद्ध संगति अध्यक्ष बनाया गया। और क्या क्या चर्चाएं हुई इसमें, जो जानकारियां मिलती है कि प्रमुख जानकारियों के बारे में जानकारियां प्राप्त करें। कहा जाता है कि मुख्य इसमें घटना क्या हुई बे, इसमें मुख्य घटना होती है सूत्र पिटक और विनय पिटक की रचना होती है। क्या? सूत्र पिटक और विनय पिटक की रचना होती है, मुख्य घटना है। देखिए इसमें प्रथम बौद्ध संगति की मुख्य मुख्य घटना, मुख्य घटना की बात करें, प्रथम बौद्ध संगीति की मुख्य घटना, प्रथम बौद्ध संगति की मुख्य घटना की बात करें तो कहा जाता है कि यहाँ पर दो पिटक, सूत्र पिटक और विनय पिटक का निर्माण होता है। दो पिटक, कितने? दो पिटक, पिटक कौन सा? एक तो सूत्र पिटक और एक विनय, एक तो कौन सा? सुत, एक तो सुत, तो सूत पिटक, सूत पिटक और एक विनय पिटक। कौन सा प्यारे दोस्तों? विनय पिटक, विनय पिटक की रचनाएं, दो रचना हुई, ठीक है। इन दोनों की क्या होती है? रचनाएं। कहा जाता है कि यहाँ पर इसके द्वारा महात्मा बुद्ध का जो शिष्य था आनंद, आनंद कहा जाता है महात्मा बुद्ध का सबसे प्रिय शिष्य रहा है, के द्वारा क्या सूत्र पिटक की रचना की, आनंद के द्वारा सूत्र पिटक की रचनाएं की। जबकि बात करें तो इसमें कहा जाता है बौद्ध के क्या उपदेशों का संकलन, बुद्ध के द्वारा जो ज्ञान दिया गया या उपदेश दिए गए उनका संकलन किया गया है। क्या इन बुद्ध के द्वारा जो ज्ञान दिया गया भगवान बुद्ध के उपदेश संकलित है। बुद्ध के पूर्व जन्म की कथाएं भी इसमें उल्लेखित है। बात करते हैं हम सूत्र पिटक की बात करें, सूत पिटक की बात करें, सूत पिटक, सूत पिटक, सूत पिटक की रचना की बात बात करें, रचना, रचना किसके द्वारा की गई? इसकी रचना की गई आनंद के द्वारा, के द्वारा की गई आनंद के द्वारा। आनंद जो महात्मा बुद्ध का शिष्य था के द्वारा, आनंद के द्वारा इसकी रचना की। इसमें क्या घटनाएं होती है? इसमें इसमें जो होता है प्यारे दोस्तों, उसमें होता है क्या? इसमें जो होता है आनंद के द्वारा इसकी रचना की जाती है। रचना में क्या होती है? इसमें बुद्ध, भगवान बुद्ध, बुद्ध के उपदेश, उपदेश, बुद्ध के उपदेश, बुद्ध के उपदेशों का संकलन करते हैं, का संकलन, ठीक है, बुद्ध के उपदेशों का संकलन किया गया। और बातें करें प्यारे दोस्तों, और क्या जानकारी, बुद्ध के उपदेशों का संकलन किया गया। और कहा जाता है प्यारे दोस्तों क्या यहाँ बुद्ध धर्म, बुद्ध धर्म की कुछ कथाएं होती है या बुद्ध से के जन्म से संबंधित कथाएं, बुद्ध, बुद्ध के जन्म की कथाएं यहाँ से मिलती है, जिन्हें क्या कहा जाता है, जातक कथाएं। क्या? जातक कथाओं, जातक कथाओं का उल्लेख है। क्या है इसमें? जातक कथाओं का उल्लेख किया गया है, का उल्लेख किया गया भी जातक कथाओं का उल्लेख किया गया। बुद्ध के जन्म से कथाएं हैं उनको जातक कथाएं कहते हैं और जातक कथाओं का उल्लेख किया गया है। योग्य ये बातें हैं प्यारे दोस्तों, तो ये याद भी रह जाएगी आपको। इसके पश्चात बात करें कौन सी पिटक की बात करें, अब सूत पिटक के पश्चात जो बात करने जा रहे हैं प्यारे दोस्तों विनय पिटक की बात करें। विनय पिटक, विनय पिटक, विनय पिटक, विनय पिटक, विनय पिटक, विनय पिटक की रचना बुद्ध के शिष्य उपाली द्वारा की जाती है। रचना की बात करें, रचना की बात करें बुद्ध के शिष्य उपाली, किसके द्वारा? उपाली द्वारा की गई। शिष्य उपाली के द्वारा इसकी रचना की गई। अब कहा जाता है इसमें बौद्ध धर्म की के साथ साथ क्या कंडीशन है दोस्तों, इसमें बौद्ध संघ में प्रवेश करने के नियमों का उल्लेख क्या है बौद्ध धर्म। क्या प्यारे दोस्तों इसमें बौद्ध, बौद्ध धर्म, बौद्ध धर्म में प्रवेश, प्रवेश लेने, लेने के नियमों का उल्लेख है। क्या है? उल्लेख है। बौद्ध धर्म के नियमों का उल्लेख है, जो प्रवेश करने के नियम हैं का उल्लेख किया गया है। आ जाएगा फिर तो बौद्ध धर्म में प्रवेश लेने या प्रवेश करने के क्या क्या नियम हैं बताए गए हैं, वो उनका उल्लेख कहाँ की रचना किसके द्वारा की, उपाली के द्वारा की गई है। ठीक है दोस्तों, ये हो जाएगी आपकी विनय पिटक। के पश्चात बात करें नेक्स्ट की बातें करें प्यारे दोस्तों, यहाँ पर देखिएगा। अब ये तो प्रथम बौद्ध संगति की बात कर रहे थे, हम दूसरी बौद्ध संगति की बात करें, हम सेकंड यानी कि दूसरे नंबर की बौद्ध, द्वितीय बौद्ध संगति की बात करें, की बात करें भाई द्वितीय बौद्ध, द्वितीय, द्वितीय बौद्ध, बौद्ध संगीति, ये बौद्ध संगीति की चर्चा करें।
द्वितीय बौद्ध संगीति। और द्वितीय बौद्ध संगीति प्यारे दोस्तों ये कब होती है? इस ये बौद्ध संगति जो होती है तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व। कब होती है भाई? ये तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व। कब होती है? कब होती है? कब की बात करें कब होती है ये? ये होती है तीन सौ, तो उसके सौ साल बाद तो तिरासी ईस्वी पूर्व में होती है। कब होती है भाई? ये तीन सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में होती है। उसके सौ साल बाद कहाँ होती है भाई? यह वैशाली में होती है। कहाँ होती है भाई? वैशाली में होती है। कहाँ होती है? स्थान की बात करें, जो स्थान है प्यारे दोस्तों ये कहाँ पर होती है? वैशाली में। कहाँ पर होती है? ये वैशाली में होती है। कहाँ होती है? ये वैशाली में। इस समय शासक कौन था प्यारे दोस्तों? शासक कालाशोक था। क्या शासक की बात करें तो कालाशोक। क्या कालाशोक था? कालाशोक या काकवर्ण। क्या काकवर्ण? काकवर्ण, इसको भी क्या कहते हैं? काकवर्ण या कालाशोक के नाम से जाना जाता है। ये इस समय का शासक हुआ करता था। कहा जाता है प्यारे दोस्तों यहाँ का शासक कौन था? वैशाली का इस समय कालाशोक या काकवर्ण। इसमें क्या होता है, इसका अध्यक्ष, अध्यक्ष बनाया जाता है सप्पा कामी को बनाया जाता है। अध्यक्ष की बात करें, किसकी बात करें प्यारे दोस्तों? अध्यक्ष, अध्यक्ष जो है शब्बा कामी को बनाया गया। किसको बनाया गया? शब्बा कामी को बनाया गया। इसका अध्यक्ष किसको बनाया गया अभी? शब्बा कामी को इसका अध्यक्ष बनाया गया। तृतीय बौद्ध का कहाँ पर आयोजित होती है? वैशाली में आयोजित होती है। इसमें कहा जाता है कि मुख्य घटनाओं की बात करें तो दस सील गुणों का, किसका प्यारे दोस्तों? इसमें क्या किया जाता है? दस नियम किए जाते हैं या सील गुणों के अनुपालन करने वाले में मतभेद हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं? दस सील गुणों की पालना की देखकर कहा जाता है भेद हो जाता है। कारण तीसरी बौद्ध, दूसरी बौद्ध संगीत की बात करें क्या होता है कि इसी के दौरान वैशाली में क्या होता है भाई, यहाँ पर पूर्वी पंथी और पश्चिमी पंथी में दो भागों में बौद्ध धर्म विभाजित हो जाता है। भागों में विभाजित होता है भाई, बौद्ध धर्म दो भागों में बढ़ जाता है, पूर्वी पंथी और पश्चिमी। क्यों? दस शील गुण जो इसमें प्रवेश लेने के जो गुण बताए गए भिक्षुओं के लिए, भिक्षुओं के लेकर उनको लेकर कहा जाता है कुछ मतभेद हो जाते हैं। दस शील गुणों को लेकर इसमें क्या हो जाते हैं, मतभेद हो जाते हैं। ये बौद्ध धर्म कितने भागों में बढ़ जाता है? दो भागों में। कितने भागों में बढ़ जाता है भाई? दो भागों में बढ़ जाता है। दो भाग कौन कौन से होते हैं प्यारे दोस्तों? एक उत्तरी और एक पश्चिमी, या पूर्वी कह दे या पश्चिमी कह दे। प्यारे दोस्तों पर ध्यान देंगे प्यारे दोस्तों, तो दस घटना, मुख्य घटना की बात करें किसकी? दूसरी बौद्ध संगति की घटना की बात करें, मुख्य घटना क्या होती है? दस शील गुणों को लेकर, दस शील गुणों को लेकर मतभेद हो जाते हैं, मतभेद होता है। इसमें क्या होता है? दस शील गुणों को लेकर मतभेद होता है। मतभेद हो जाने के पश्चात क्या होता है, यहाँ पर कहा जाता है कि ये दो भागों में बढ़ जाता है। क्या? बौद्ध धर्म, बौद्ध धर्म। और कहा जाता है दस शील, दो मत हो गए थे तो बौद्ध धर्म की बात नहीं करें, यहाँ पर दो जुट हो जाते, दो गुट बन गए। कितने? दो गुट बन गए। क्या बन गए? दो गुट बन गए। एक गुट क्या कहलाएगा? स्थिरवादी। कौन था? एक तो स्थिरवादी, एक अस्थिरवादी। क्या? एक या फिर सांघिक कह दे, या या स्थिरवादी या अस्थिरवादी या सांघिक। एक तो पूर्वी, पूर्वी गुट जो उसको क्या कहा गया? स्थिरवादी। क्या? स्थिरवादी कहा गया, ठीक है। और दूसरे की बात करें तो क्या कहा गया? सांघिकवादी या पश्चिमी। क्या कहा गया? पश्चिमी गुट। जिन्हें क्या कहा गया? सांघिक या सांघिक कहा गया। क्या कहा गया भाई? सांघिक कहा गया। क्या? ठीक है, सांघिक कहा गया। इनको क्या कहा गया? सांघिक। ये इस प्रकार से दो भागों में बढ़ जाती है और दो भागों में बढ़ जाने के कारण कहा जाता है प्यारे दोस्त में पूर्वी भाग था, इसमें कहा जाता है पाटलिपुत्र के या वैशाली और पाटलिपुत्र वाले कहा जाता है कि बौद्ध धर्म के दस शील गुणों को अपनाने के मत में थे। ये वाले तो दस शील गुणों को पाटलिपुत्र कौन से? एक तो पाटलिपुत्र, पाटलिपुत्र व वैशाली। कहाँ के लोग थे इसमें? वैशाली के लोग तो ये दस शील गुणों को, किसको? दस शील गुणों को मानने वाले, मानने वाले, ठीक है। ये तो दस शील गुणों को मानने वाले थे, जबकि पश्चिमी गुट वाले इनको तैयार नहीं थे। उसमें कहा जाता है प्यारे दोस्तों अवंती और कौशल, इनमें परिवर्तन को लाया जाए। ये क्या कर रहे थे? अवंती, अवंती, अवंती व कौशल वाले, कौशल के लोग इनमें, इनमें परिवर्तन चाहते थे। क्या चाहते थे? दस शील गुणों में परिवर्तन चाहते थे, ठीक है। ये क्या चाहते थे भाई? ये दस शील गुणों में परिवर्तन करवाना चाहते थे, अर्थात इनके जो ये वही इन शील गुणों को मानने के लिए अर्थात कठोर हुआ करते थे। कठोर होने के साथ साथ प्यारे दोस्तों, कठोर होने के कारण ये ये सब मानते थे परिवर्तन किया जाए। क्या किया जाता है भाई? इनमें परिवर्तन किया जाए और तब जाके इसको माना जाए। क्या किया जाता है भाई? जब जाके इसको माना जाए, ऐसा मान्यता इनमें थी। ये दूसरी बौद्ध संगति हो जाती है। बाकी का नेक्स्ट क्लास में देखेंगे प्यारे दोस्तों। आज के लिए इतना ही काफी। बहुत धन्यवाद प्यारे साथियों। बने रहिए DJ Sir Classes के साथ और जुड़े रहिए अपने धैर्य और अपने हमारे प्रयासों के साथ। प्यारे दोस्तों नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। आप सभी को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। कल का दिवस मनाने जा रहे हैं प्यारे दोस्त, आप सभी को अग्रिम शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत।